अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फोर में देखेंगे कि जो साइंस की स्टोरी बुक्स हैं हम अपने अर्लियर की क्लासरूम में किस तरीके से सेलेक्ट करेंगे। उसके अंदर हमने ये देखना है कि इंगेजमेंट का सेकंड लेवल क्या है, जिसको हम कहते हैं Word Learning Engagement, और ये क्या होता है। Word Learning Engagement जब हमारे सामने आता है तो उसके साथ ये सवाल आता है, does the book specifically use and explain scientific words in the text to encourage children word learning engagement? क्या किताब के अंदर स्पेसिफिकली कुछ वर्ड्स, टर्म और जॉर्गन्स इस्तेमाल की गई हैं जो वो चाहते हैं कि बच्चे सीखें और उससे रिलेटेड तमाम इंफॉर्मेशन किताब में है? अगर ऐसा है तो डेफिनेटली कंसेप्चुलाइजेशन के बाद अगला फोकस हमारे इंगेजमेंट का है कि बच्चे वोकेबलरी सीखें, साइंटिफिक वोकेबलरी, जॉर्गन सीखें, साइंटिफिक जॉर्गन्स, और टर्म्स और टर्मिनोलॉजी के ऊपर वो किताब मौजूद है। स्टोरी बुक का इसका मतलब है कि की पर्पज़ ही ये है कि बच्चों को इंगेज किया जाए वोकेबलरी लर्निंग की तरफ, और उसके लिए वो जितनी भी किताब होगी वो ऐसी किताब होगी कि हर सफ़े पे आपको वो वर्ड नज़र आएगा, प्लॉट में भी नज़र आएगा, नरेटिव में भी नज़र आएगा और पिक्चर्स और इलस्ट्रेशंस में भी बार बार वो वर्ड रिपीट होगा। जब यंग बच्चे, छोटे बच्चे जब इन वर्ड्स को देखते हैं, उनके लिए इन वर्ड्स को सीखना तब बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है जब वो इससे रिलेट कर सकते हैं अपने इंटरेस्ट को आ, या अपने एक्सपीरियंस को, या वो किताब इतने अच्छे तरीके से बनाई गई हो, लिखी गई हो और वर्ड इतने अच्छे तरीके से प्रेजेंट किया गया हो कि उसको पढ़ने में मज़ा आए और वो इंगेजिंग हो। आप जितनी अच्छी बुक लिखी जाएगी, बच्चों का जो इफ़ेक्टिव प्रोसेसिंग है, जिसको मेंटल प्रोसेस है, जिसके अंदर वो उसको समझने की कोशिश कर रहे हैं मेंटली थिंकिंग प्रोसेस में, इसी को हम प्रोसेसिंग ऑफ इंफॉर्मेशन कहते हैं, वो उतनी बेहतर होगी, उनकी लर्निंग उतनी अच्छी होगी। क्यों? क्योंकि वो वर्ड टेक्स्ट में भी मौजूद है, तस्वीर में भी नज़र आ रहा है। सो डेफिनेटली उसकी अंडरस्टैंडिंग और उसकी जो प्रोसेसिंग है बच्चों के लिए याद रखना, समझना आसान होगा। जब हम वर्ड को, साइंटिफिक वर्ड्स को इंट्रोड्यूस कर रहे होते हैं बच्चों के साथ, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप ये भी देखिए कि वो उनके करिकुलम में हों, उनके टेक्स्ट बुक में मौजूद हों और जो कोर करिकुलम आप पढ़ा रहे हैं उसके ऑब्जेक्टिव्स के अंदर वो वर्ड्स भी मौजूद हों, ताकि ये भी इंश्योर हो जाए कि ना सिर्फ बच्चे वो कहानियों में पढ़ेंगे बल्कि वो टेक्स्ट बुक में इसको रिपीट करेंगे और वो उसे कनेक्ट कर सकेंगे। आ, मिसाल के तौर पे हमारे पास जब बुक्स आती हैं तो उसके अंदर हमारे कोर साइंस फ्रेजेस आते हैं जिसको हम हाई यूटिलिटी एकेडमिक टर्म्स कहते हैं, साइंस के वर्ड्स आते हैं जैसे फंक्शंस, रिक्वायर। इसके साथ साथ कुछ और वोकेबलरी भी होती है, कुछ और वर्ड भी होती है जिसको हम कहते हैं एब्स्ट्रैक्ट या कंक्रीट वर्ड। एब्स्ट्रैक्ट वर्ड वो वर्ड्स होते हैं for example like giving attention. Attention एक एब्स्ट्रैक्ट टर्म है, बुनियादी तौर पे अटेंशन ना हमें देखती देखी जा सकती है, ना हम उसको सूंघ सकते हैं, ना चख सकते हैं, ना छू सकते हैं। ये एक हमारी एब्स्ट्रैक्ट टर्म है, फोकस करना। और कंक्रीट टर्म्स कौन सी यूज़ होती हैं साइंटिफिक वोकेबलरी के साथ?
जिसके अंदर जैसे कि बी क्वाइट, बिल्कुल खामोश बैठ जाएं, और या स्टिल, सिट स्टिल, बिल्कुल स्टिल होके बैठें, यानी वो बाकायदा चीज़ करके दिखाई जा सकती है, देखी जा सकती है कि ये क्या चीज़ है। अब हमारे सामने कुछ एग्जांपल्स हैं, हम उनको देखते हैं। एग्जाम्पल है, फॉर एग्जांपल हमारे पास बर्ड्स हैं, बी उसके साथ क्या वर्ड्स आएंगे जो कंक्रीट हैं, बीक्स आएगा, फैदर आएगा। जब हम ये लैंग्वेज डेवलप कर रहे होते हैं बच्चों के साथ तो हम कंक्रीट और एब्स्ट्रैक्ट वर्ड दोनों इस्तेमाल करते हैं। मिसाल के तौर पे जब हमारे पास ड्राइंग्स होती हैं तो उसके अंदर लिखा होता है कि जब आप बर्ड वॉचिंग कर रहे होते हैं तो आपको खामोशी से बैठना पड़ता है, अटेंटिवली बैठना पड़ता है। तो सिट साइलेंटली क्या है, इट्स अ कंक्रीट वर्ड। और जब आप कहते हैं कि आपको प्रॉपरली ऑब्जर्व करना पड़ता है और अटेंटिवली बैठना पड़ता है, तो ये आपके एब्स्ट्रैक्ट वर्ड हैं जो उन टर्म्स के साथ इस्तेमाल होते हैं। साइंस की टर्म्स जब हमारे पास आ जाती हैं तो हम ये देखते हैं कि इसी किताब में ये टर्म्स कितने इफेक्टिव तरीके से इस्तेमाल हुई हैं। उसके लिए हमारे पास ये कुछ तरीके हैं। सबसे पहले आप ये देखते हैं कि जो कॉन्सेप्ट बताया गया है इस किताब के अंदर, जो वोकेबलरी डेवलप की गई है, आ, वो वोकेबलरी जो है उसके साथ जो बाकी साइंस के कॉन्सेप्ट हैं उनकी क्या मीनिंग बताए गए हैं और वो किस तरीके से इंगेज हैं। मिसाल के तौर पे बर्ड वॉचिंग ही की अगर एग्जांपल ले लें तो क्या उससे रिलेटेड वोकेबलरी भी उसके अंदर मौजूद होगी, लाइक बाइनोकुलर्स है, स्टेइंग स्टिल है, तो इसका मतलब है कि ये सारी की सारी वो वोकेबलरी है जो एक दूसरे को सपोर्ट करती है, इस मुश्किल वर्ड को समझने के लिए या कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हेल्प आउट करती है। अगला स्टेप ये है कि हम ये देखते हैं कि जो भी वर्ड्स इस्तेमाल किए गए हैं वो एक्सप्लिसिट हैं, लॉजिकल हैं, सिमेंटिक कनेक्शन है उन दोनों के दरमियान, जो साइंटिफिक टर्म्स इस्तेमाल की जा रही हैं उनके दरमियान। आखिरी चीज़ जो कि हमारी लास्ट है बट नॉट द लीस्ट है, वो हम ये देखते हैं कि कितने अच्छे तरीके से इलस्ट्रेशंस, टेक्स्ट और वर्ड्स जो हैं बुनियादी तौर पे वो इंटीग्रेट किए गए हैं और वो बच्चों के कॉग्निटिव और मेंटल लेवल के मुताबिक हैं। लैंग्वेज ऐसी है, इलस्ट्रेशन ऐसी है जो चाइल्ड फ्रेंडली है, उनके कॉग्निटिव लेवल के मुताबिक है। डेफिनेटली वो किताबें पढ़ के बच्चों की वोकेबलरी भी बनेगी और वो साइंटिफिक कॉन्सेप्ट भी सीखेंगे।